हलो एन वेलकम और कंफ्यूज वर्ड्स में आज हम 74 से लेकर के 77 तक कंफ्यूजन को समझेंगे पारला होगा एबल और कैपेबल दूसरा होगा एडवाइस और एडवाइस दूनों को हम दोनों को ही एडवाइस पड़ते हैं और फिर है एलूजन इसको एलूजन और इसको इलूजन पढ़ते हैं फिर है एमेबल एमी एबल और फिर एमी केबल हम इस तरह से पूरे इस चारों कंफ्यूजन को दूर कर लेंगे पहला है एक था दूर ए बल एबल मतलब योगे योग ता ने योगे और अलगर मतलब भी यो योगे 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 ता ने मिस्यास टाइपिंग हो गया है okay तो एबल इस योग के लिए हम करेंगे एबल का पर्योग, लेकिन वही कहते हैं कि बी अगर कोई बी परसन है, बी टीचिंग कर, बी पार्टिक्लर वर्क, सिंगिंग, सिंगिंग करने के योग है, तब हम कहेंगे कि बी कैप अबल है, क्या मतलब समझते हैं? कि योग का मतलब किसी विशेश कार्ज के तरफ करेंगे, विशेश कार्ज के लिए करेंगे, तो यहाँ पर योग की English करना पड़ेगा capable, लेकिन योग का परयोग अगर जनरल सेंस में करते हैं आप, तो वहाँ पर able करना पड़ेगा, तो राम is able to teach, राम अधियापन के योग है, राम अधियापन के योग है, मीरा is capable of teaching math, मीरा मैस अधियापन के योग है, मीरा मैस अधियापन के योग है, तो यहाँ पर मैस की बात कर दिया है, किसी विशेश वस्तू की बात कर दिया है, तो यहाँ पर capable डालना परेगा, इसके बाद है advice और advice आप देख रहे होंगे खाली अंतर है C का और S का अगर C रहेगा तो सलाह जो की एक noun है और S रहेगा तो सलाह देना जो एक verb है advice का यूज करते हैं A sincere advice is valuable Sincere मतलब सच्चा Advice is stilling है तो सच्ची कर देंगे A sincere advice is valuable एक सच्ची सलाह बहमुल होती है एक सच्ची सलाह बहमुल होती है और advice मतलब सलाह देना The doctor advised Ram complete rest डॉक्टर ने सलाह दिया Ram को complete rest मतलब complete rest करने के लिए तो डॉक्टर ने Ram को complete rest करने के लिए सलाह दिया इसके बाद है 76 illusion illusion मतलब प्रसंग प्रसंग का मतलब आप कह सकते हैं बातें बात कह सकते हैं जैसे आप कुछ उधारन देते हैं कि मैं जब पहर रहा था तो मेरे यहां बहुत बिरलेंट बच्चा था और वह जिस तरह से पहरता था उसका उधारन दे सकते हैं उसी को बोलते हैं प्रसंग जो बातें पीछे की होती है There are many illusions, बहुत सारे प्रसंग है Of my struggle, मेरे संघर्स के, in my life, मेरे जीवन में मेरे जीवन में, मेरे संघर्स के बहुत प्रसंग है इसके बाद है illusion, इसके बाद है इलूजन, इलूजन तक ब्राह्म That the ghost exists, is an illusion इसको पड़ते हैं ghost, h silent होता है, पड़ते हैं ghost भूत होता है यह एक ब्राह्म है, illusion मतलब भूत होता है यह एक ब्राह्म है Now, amiable, amiable मतलब प्रिय, ram is amiable in his behavior Ram, अपने व्योहार में प्रिय है, मतलब, ram का व्योहार प्रिय लगता है तो यह हो गए amiable, दूसरा है amicable, दोनों में ame है, एक है able, एक है cable, यहां रखेंगे, amicable मतलब शान्ती पूँ, the dispute was settled amicably, dispute मतलब विवाद, विवाद, was settled, निपट गया, यहां निपटाया गया, ऐसी वह से, the dispute was settled, विवाद निपटाया गया amicably, amicably मतलब शान्ती पूँ तरीके से, शान्ती पूँ तरीके से, विवाद को शान्ती पूँ तरीके से निपटाया गया, तो confused words में, able और capable, देख लिए, able का general sense में पर्यूँ करते हैं, और capable का special sense में पर्यूँ करते हैं, जैसे teach करना है, तो able कि subject का, subject के नाम ले लेंगे तो यहाँ पर capable हो जाएगा, यह भी कभी example आपको दिया था, फिर advice, अगर C वाला है तो सलाह noun, और S वाला है तो सलाह देना, illusion मतलब प्रसंग, और फिर illusion मतलब भ्रम, amiable मतलब प्रिये, और amicably मतलब शान्ती पूँ इस तर